एक बार फिर से चुनाव आयोग रंगे हाथ पकड़ा गया, आंकड़ों की हेरफेर करते हुए पकड़ा गया। और इसी के साथ आपको बता दें कि भाजपा उत्तर प्रदेश में सैंतालीस नहीं बल्कि बहत्तर सीटों पर करारी हार मिली है भाजपा को। उत्तर प्रदेश की जनता ने भाजपा को पूरी तरीके से नकार दिया है। बहत्तर सीटों पर कैसे हारी है, ये पूरी वीडियो विस्तार से समझेंगे। नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं national dastak. जी हाँ, ये सबसे बड़ी खबर है कि भाजपा 75 सीटों पर चुनाव लड़ी थी उत्तर प्रदेश की 80 सीटों में, उसमें से वो 72 सीटें हारी है। ये हार कैसे हुई है और फिर अगर 33 सीटें दिख रही हैं उसके खाते में तो वो सीटें कहां से आई, ये सब कुछ विस्तार से समझेंगे। पर उससे पहले आपका ये समझना जरूरी है कि आंकड़ों में किस तरीके से हेरफेर हुए हैं। चार तारीख को रिजल्ट आए लोकसभा चुनाव के, अलग-अलग सीटों पर काउंटिंग हुई। उस दौरान तमाम हमने देखा कि कहीं बिजली काट दिए गए, कहीं अलग-अलग तरीके से प्रत्याशी असंतुष्ट थे गिनती से, काउंटिंग से। और उसके बाद बनारस पे जो दिखा किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद अपनी सीट से दो घंटे तक हजारों सीटों से पीछे चल रहे थे, हजारों वोटों से पीछे चल रहे थे। उसके बाद अचानक से एकाएक उनके वोटों की बढ़ोतरी कैसे हो गई, ये सारी वो जो गणनाएं हैं वो सब कुछ आंकड़ों से समझेंगे। से ये आंकड़े समझिए, एक तस्वीर है जो सोशल मीडिया पर खूब वायरल है और ये आंकड़े सिर्फ उत्तर प्रदेश के हैं। आंकड़े ये हैं उत्तर प्रदेश के कुछ सीटों पर आठ करोड़ सतहत्तर लाख तेईस हजार अट्ठाईस वोट ईवीएम मशीन में डाले गए हैं। ये ईवीएम मशीन में डाले गए आंकड़े हैं जिसकी संख्या आठ करोड़ सतहत्तर लाख तेईस हजार अट्ठाईस है। ध्यान से सुनिए, अब इसकी जो गिनती हुई है इन उत्तर प्रदेश के ये कुछ सीटों पर गिनती हुई है वो भी जरा ध्यान से सुनिएगा। आठ करोड़ छिहत्तर लाख पिछहत्तर हजार एक सौ चौंतीस, यानी जो सीटों जो वोट गायब हुए हैं उसकी संख्या हो जाती है सैतालीस हजार आठ सौ चौरानवे। ये सभी वोट कहां गए, ये सबसे बड़ा सवाल खड़े हो रहे हैं। ये वो सीटें हैं अलीगढ़, फर्रुखाबाद, बांसगांव, फूलपुर, मेरठ और इस तरीके से। और खास बात यह है कि बनारस की जो सीट है, जो खुद नरेंद्र मोदी की सीट है, वहां पर भी ऐसे आंकड़े आए हैं। वहां पर वोटों की संख्या ग्यारह करोड़ अट्ठाईस हजार पांच सौ सत्ताईस है, लेकिन गिनती हुई है ग्यारह करोड़ सत्ताईस हजार इक्यासी, यानी एक हजार चार सौ छियालीस वोट कहां जाते हैं, फिर एक सवाल। और ये जो वोट है वो आखिर किसके खाते से काटे गए हैं और किसके खाते में जोड़े गए हैं, अगर ये गायब किए गए हैं तो इसके पीछे की वजह क्या है, ये सबसे बड़ा सवाल है। उत्तर प्रदेश में किस हद तक धांधली हुई है और ना सिर्फ उत्तर प्रदेश में, तमिलनाडु, असम, उड़ीसा, केरल, सोचिए कितनी बड़ी संख्या है जो वोट गायब कर दिए गए हैं। अब इसमें सवाल ये खड़ा होता है कि आखिर इन वोटों को गायब क्यों किया गया है, आखिर इन वोटों को किसके खाते से काटा गया है, गायब करने का मकसद क्या रहा, जब ईवीएम मशीन में वोट की संख्या कुछ और है, गिनती कुछ और हो रही है। और आपको याद होगा चार तारीख को जब आंकड़ों की शुरुआत हुई थी, जब गिनती की शुरुआत हुई थी, तो किस तरीके से बैलेट पेपर जो, जो गिनती हो रही थी, पोस्टल बैलेट की जो गिनती हो रही थी, उसमें लगातार इंडिया गठबंधन बढ़त बनाई हुई थी। और जब ईवीएम की बारी आई उसके बाद कहीं जाकर भाजपा का खाता खुला था। तो इससे साफ समझ आता है कि वहां के अधिकारियों की क्या कुछ मिली भगत रही है और उत्तर प्रदेश की और तमाम जो देश की जनता है उसने क्या कुछ फैसला सुनाया है, लेकिन जानबूझकर किस तरीके से चुनाव आयोग ने गड़बड़ी की है। उसके पहले भी हमने आपको कई तस्वीरें, कई वीडियो बताकर बताया था कि किस तरीके से कहीं ईवीएम रिजल्ट के पहले खोले गए, कई बार जो है बोगस वोटिंग हुई, कई बार जो है ईवीएम, अवैध ईवीएम स्ट्रांग रूम के पास पाए गए। और अब ये उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी खबर, और इसीलिए हम आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से भाजपा उत्तर प्रदेश में बहत्तर सीटें हारी हैं, तैंतीस उसके खाते में दिख रही हैं, लेकिन भाजपा की उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी यानी प्रचंड हार हुई है, वो बहत्तर सीटें हारी है। ये सबसे बड़ी खबर है। न्यूज 24 ने सर्वे किया है, इसके इंटरनल सर्वे में साफ पता चलता है, ये लिखता है यूपी की 80 सीटों में से बहत्तर सीटों पर हारी BJP, रिपोर्ट ने एनडीए को हराया। ये जो रिपोर्ट है इंटरनल सर्वे है न्यूज 24 के, क्या कुछ कहते हैं, पचहत्तर में से बहत्तर सीटों पर BJP को वोट इस बार कम हुआ, यानी भाजपा को सीधे सीधे जनता ने नकार दिया। अब आपको बता दें BJP के जो है 80 सीटें उत्तर प्रदेश में है, जिसमें से BJP 75 सीटों पर लड़ी है। उन 75 सीटों पर मात्र तीन ऐसे सीट रहे जहां पर भाजपा की वोटिंग बढ़ी है, बाकी बहत्तर सीट ऐसे रहे जहां पर जनता ने वोट कम कर दिए हैं। यानी बहत्तर सीटों पर पिछले चुनाव से अगर कंपेयर किया जाए तो ये सीटों पर जो है चुनाव में वोट जो है वो बेहद कम पड़े हैं और बहत्तर सीट जो है कहीं ना कहीं भाजपा हारी है। और क्या पता जो ये वोटिंग के जो आंकड़े बताए जा रहे हैं, ये काट कर जो गायब वोटिंग है जो वोटों के आंकड़े गायब किए गए हैं, जो संख्या है जितनी बड़ी संख्या में आपको बता रहे हैं हम, करोड़ों करोड़ में वोटों की संख्या को गायब कर दिया जाता है और उसके बाद ये आंकड़े किसके खाते से काटे जा रहे हैं और किस तरीके से कहां जोड़े जा रहे हैं, इसकी कोई जो है खोज खबर नहीं है। इस पर कोई चुनाव आयोग के पास सफाई नहीं है, चुनाव आयोग के पास कहने के लिए कुछ भी नहीं है। इसलिए आपको बताया जा रहा है कि बहत्तर सीटों पर किस तरीके से उत्तर प्रदेश में भाजपा हारी है, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जनता ने डबल इंजन की सरकार और भाजपा सरकार को सीधे से नकार दिया है। मात्र तीन सीटें रही जहां पर भाजपा को वो, की वोटिंग जो है बढ़ी है, बाकी बहत्तर सीटों पर बेहद कम वोटिंग हुई है। लोगों ने या तो सपा को वोट किया है या दूसरी पार्टियों को किया है, नोटा को करना पसंद किया है, लेकिन भाजपा को नकारा है। ये साफ पता चल रहा है। बारह लोकसभा सीटों पर BJP को वोट एक लाख से ज्यादा कम हुए। बारह लोकसभा ऐसी सीटें हैं जो उत्तर प्रदेश की हैं जिसमें एक लाख से ज्यादा वोट कम हुए हैं। सोचिए कितनी बड़ी बात है। और प्रधानमंत्री जब बनारस की खुद की सीट से दो तीन घंटे पीछे चलने लगे तो सवाल तो समझ आ ही रहा है। और ये जो आंकड़े निकल कर आ रहे हैं, अब जो पता चल रहा है किस तरीके से, दैनिक भास्कर लिखता है यूपी के कर्मचारी सरकार से नाराज, 45 सीटों पर पोस्टल बैलेट में भी हारा एनडीए, इंडी गठबंधन से पांच प्रतिशत कम वोट मिले। तो इंडिया गठबंधन से जो है एनडीए को पांच प्रतिशत वोट कम मिले और 45 सीटों पर पोस्टल बैलेट पर एनडीए पीछे चल रहा था, इंडिया गठबंधन आगे चल रहा था। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था शुरुआती रुझान में किस तरीके से इंडिया गठबंधन आगे चल रहा था। जब पोस्टल बैलेट की गिनती हो रही थी एनडीए के खाते भी नहीं खुले थे। इस दौरान जो है किस तरीके से वहां के कर्मचारी नाराज हैं। ये पोस्टल बैलेट वही होता है जो सरकारी कर्मचारी जो होते हैं उनके जो वोटिंग, जो पोलिंग बूथ पर जाकर ईवीएम में वोटिंग नहीं डाल पाते, वो पोस्टल बैलेट के माध्यम से वोट डालते हैं। और इसमें सीधे सीधे साफ पता चलता है कि एनडीए से नाराज है, भाजपा से ये सरकारी कर्मचारी नाराज थे और पोस्टल बैलेट में वो सीधा असर दिखा था। दिल लल्लन टॉप ने लिखा है मुंबई उत्तर पश्चिमी के लोकसभा सीट पर शिवसेना उम्मीदवार रविंद्र वायकर को 48 वोटों से जीत मिली थी। वोटिंग सेंटर पर गड़बड़ी की आशंका जताते हुए एफआईआर दर्ज करने की मांग की गई, लेकिन अब पुलिस ने आरोप पर आरोप लगाया कि एफआईआर दर्ज नहीं होने दिया जा रहा है। तो अब जब प्रत्याशी एफआईआर करने की कोशिश कर रहे हैं तो वो भी एफआईआर नहीं करने दिया जा रहा है और मात्र 48 सीटों से जीतना, सोचिए ये होता है, बहुत रेयर केसेस में होता है, मात्र 48 सीटों से जबरदस्ती जिताया गया है। सीधे सीधे सोशल मीडिया पर।
या आम लोगों का जो चुनावी विशेषज्ञ है, विश्लेषक है, वो साफ कह रहे हैं कि ये जबरदस्ती की जीत है और शुरुआत में शिवसेना के उम्मीदवार जो हैं वो आगे चल रहे थे, उसके बाद जो है इन्हें गड़बड़ी करके जिताया गया है। जीत रहे थे उद्धव, सीसीटीवी बंद करके एनडीए को जिता दिया। महाराष्ट्र में बहत्तर सीसीटीवी कैमरे बंद करके इंडिया अलायंस को 48 वोट से हरा दिया गया है, बोलता हिंदुस्तान ने लिखा है। The Quint फिर लिखता है ईवीएम डाटा मिसमैच। ये तीन सौ बासठ सीटों पर किस तरीके से धांधली हुई है, ये बड़ी धांधली है और किस तरीके से एक पार्टी को जिताने के लिए क्या ये 240 सीटें जो भाजपा लाई है वो भी लाने में सक्षम नहीं थी और ये 240 सीटें भी इसी तरीके से गड़बड़ करके लाया गया है, ये सीधा सवाल है। चुनाव आयोग एक दिन रिजल्ट के एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी पीठ थपथपा रहा है और बता रहा है कि वो वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, लेकिन इस बात का हिसाब नहीं है कि आखिर ये सभी वोट गए कहाँ हैं। अगर स्टेट वाइज बात कर ले तो तमिलनाडु में सोलह हजार सात सौ इक्यानवे, असम में दस हजार सात सौ साठ, ओडिशा में नौ हजार चार सौ सत्ताईस और केरला में सात हजार नौ सौ अट्ठाईस और आंध्र प्रदेश में सात हजार नौ सौ अट्ठाईस। ये वो आंकड़े हैं जिसमें वोट गायब है। तो हर स्टेट में और तीन सौ बासठ लोकसभा सीटों पर किस तरीके से धांधली हुई और उत्तर प्रदेश में भाजपा सैतालीस नहीं बल्कि बहत्तर सीटों पर किस तरीके से हारी है, जनता ने उसे किस तरीके से नकार दिया है। इवन कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी जनता ने नकार दिया। और उसके बाद वहां बनारस के लोगों से अगर आप बात करें, बताई जाती है कि काउंटिंग रुकवा दी गई। उसके बाद फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहीं ना कहीं आगे जाकर निकले हैं वोटों की काउंटिंग में। बहरहाल क्या हुआ है वो जांच का विषय है, लेकिन जिस तरीके से ये आंकड़े निकल कर आ रहे हैं वो जाहिर तौर पर चुनाव आयोग पर सवालिया निशान खड़े कर रहे हैं। और ये सवाल है कि आखिर करोड़ों करोड़ वोट गायब कहाँ हुए और किसके खाते से काटे गए हैं, किसे जिताने की कोशिश की गई है, ये चुनाव आयोग की जवाबदेही है, चुनाव आयोग को जवाब देना पड़ेगा। इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।